Hello and welcome to my YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जो जनवरी 2021 से लेकर जुलाई 2022 तक का जो वन लाइनर करंट अफेयर्स है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यह जो वन लाइनर करंट अफेयर्स है, यह सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है यह। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो वन लाइनर करंट अफेयर्स है जनवरी 2021 से लेकर जुलाई 2022 तक का। तो भारत का जो पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत कौन बना है? तो भारत का जो पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत जो बना है वह है पल्ली गांव पंचायत है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। यह जो है भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत बना है। दूसरा क्वेश्चन है, हर गांव में पुस्तकालय खोलने वाला भारत का पहला जिला कौन बना है? तो हर घर में, हर गांव में पुस्तकालय खोलने वाला भारत का जो पहला जिला बना है वह है जामताड़ा, जो कि झारखंड में स्थित है। यह हर गांव में पुस्तकालय खोलने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। अगला है, हर पंचायत में पुस्तकालय खोलने वाला पहला जिला कौन बना है? तो यह क्या पूर्णिया जिला है, जो कि बिहार में स्थित है। यानी अगर क्वेश्चन देगा कि हर गांव में पुस्तकालय खोलने वाला पहला जिला, तो जामताड़ा है झारखंड में, और हर पंचायत में पुस्तकालय खोलने वाला पहला जिला तो पूर्णिया है, बिहार में स्थित है। अगला, भारत का जो पहला शुद्ध green hydrogen plant Oil India Limited द्वारा किस राज्य में चालू किया गया है? तो असम जो राज्य है इसमें भारत का पहला शुद्ध ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो कि इंडियन, जो कि ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा शुरू किया गया वह असम राज्य में शुरू किया गया है। पांचवा क्वेश्चन है, किस शहर में भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन किया गया? तो गांधीनगर है, जो कि गुजरात में स्थित है। गुजरात की जो राजधानी है गांधीनगर, वह उसमें भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन किया गया है। अगला, भारत के किस पहले फारसी समाचार पत्र के 200 साल पूरे हुए हैं? तो सही उत्तर है इसका मिरात उल अखबार। मिरात उल अखबार यह जो है पहला फारसी समाचार पत्र है जिसका 200 साल पूरा हो गया है। अगला है, कार्बन न्यूट्रल खेती शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो केरल जो राज्य है वह कार्बन न्यूट्रल खेती शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला है, अपने फसल विविधीकरण पैटर्न को सूचकांक रूप में दर्ज करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो तेलंगाना जो है वह भारत का पहला राज्य बना है जो जिसने फसल विविधीकरण पैटर्न को सूचकांक के रूप में दर्ज किया है। अगला, भारत का पहला लिथियम आयन बैटरी प्लांट किस राज्य में खोला गया? तो भारत का जो पहला है लिथियम आयन बैटरी प्लांट वह गुजरात राज्य में खोला गया है। भारत की पहली जनजातीय स्वास्थ्य वैद्यशाला कहाँ स्थापित की जा रही है? तो उड़ीसा राज्य है जिसमें भारत की पहली जनजातीय स्वास्थ्य वैद्यशाला का स्थापित की जा रही है। अगला, भारत के पहले स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन वाले इलेक्ट्रिक जहाजों का निर्माण कौन करेगा? तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड जो है वह भारत के पहले स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन वाले इलेक्ट्रिक जहाजों का निर्माण करेगा। अगला है, खादी के लिए भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो नई दिल्ली जो है वहां भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया है खादी के लिए। अगला क्वेश्चन है, स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में वाणिज्यिक ड्रोन सेवाएं शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में वाणिज्यिक मतलब कॉमर्शियल जो ड्रोन सेवाएं हैं इसको शुरू करने वाला जो भारत का पहला राज्य है वह उत्तराखंड है। भारत का पहला शहद गांव विलेज ऑफ हनी कौन बन गया है? तो मांधर गांव है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, यह भारत का पहला शहद गांव बन गया है। अगला, भारत में पहला खादी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ खुल रहा है? तो दिल्ली है जो जहां भारत का पहला खादी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को खोला जा रहा है। अगला है, 100 बिलियन डॉलर से अधिक वार्षिक राजस्व करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन सी बनी है? तो रिलायंस इंडस्ट्री जो है वह 100 बिलियन डॉलर से अधिक वार्षिक राजस्व दर्ज करने वाली पहली भारतीय कंपनी बनी है। अगला है, 8000 मीटर से अधिक ऊंचाई की 5 चोटियों को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो प्रियंका मोहिते जो है वह 8000 मीटर से अधिक ऊंचाई की इन्होंने क्या 5 चोटियों को फतह की है और यह फतह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। अगला, भारत के पहले ग्रीनफील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो पूर्णिया जो डिस्ट्रिक्ट है बिहार में है, वहां पहले भारत के पहले ग्रीनफील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। अगला, किस राज्य की कैबिनेट ने भारत के पहले जीन बैंक कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो महाराष्ट्र राज्य की जो कैबिनेट है वह भारत के पहले ग्री जीन बैंक जीन बैंक कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है। अगला, टैप इन टैप आउट सुविधा वाली पहली डिजिटल बस किस राज्य में पहली बार लॉन्च की गई है? तो मुंबई में यह लॉन्च की गई है और महाराष्ट्र राज्य में टैप इन टैप आउट सुविधा वाली पहली डिजिटल बस जो है वह महाराष्ट्र मुंबई में लॉन्च की है। अगला है, पूर्वोत्तर राज्य की पहली फ्लाइंग ट्रेनिंग अकादमी की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो असम जो राज्य है उसमें पूर्वोत्तर राज्य की पहली फ्लाइंग ट्रेनिंग अकादमी शुरू की गई है। ग्लोबल सिल्क सिटी नेटवर्क का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना? तो बेंगलुरु जो है वह ग्लोबल सिल्क सिटी नेटवर्क का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है। अगला है, भारत का पहला विश्व शांति केंद्र किस शहर में स्थापित होगा? तो गुरुग्राम जो है वहाँ, जो कि हरियाणा में यह स्थित है गुरुग्राम, यहाँ भारत का पहला विश्व शांति केंद्र स्थापित होगा। अगला है, औद्योगिक उत्पादों के लिए किस कंपनी में ने भारत का पहला पूर्ण ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो एल एन टी जो कंपनी है, Larsen and Toubro, Larsen and Toubro जो कंपनी है वह औद्योगिक उत्पादों के लिए भारत का पहला पूर्ण ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। अगला जो है, ऑनलाइन भवन निर्माण अनुमति प्रणाली शुरू करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य कौन बना है? तो सिक्किम जो राज्य है वह ऑनलाइन भवन निर्माण अनुमति प्रणाली शुरू करने वाला यह पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य बन गया है। अगला, भारत की पहली पोर्टेबल सौर छत प्रणाली का उद्घाटन किस मंदिर परिसर में किया गया है? तो अक्षरधाम मंदिर जो है गुजरात में जो स्थित है, वहां भारत की पहली पोर्टेबल सौर छत प्रणाली का उद्घाटन जो है वह अक्षरधाम मंदिर गुजरात में किया गया है। पोर्टेबल का मतलब इजीली इसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता है और सोलर छत है वह। अगला जो है वैक्यूम आधारित सीवरेज सिस्टम अपनाने वाला भारत का पहला शहर कौन बना है? तो आगरा जो शहर है जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, वह वैक्यूम आधारित सीवरेज सिस्टम अपनाने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। अगला है प्रधानमंत्री द्वारा गुजरात में उद्घाटन किए गए भारत के पहले डेयरी कम्युनिटी रेडियो स्टेशन का नाम क्या है? तो दूधवानी जो है वह पहला जो रेडियो स्टेशन है जो कि क्या है, डेयरी कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है जो कि गुजरात में उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। इसका नाम है दूधवानी। अगला है गांव के लिए गतिशील मानचित्र लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो बिहार जो राज्य है वह गांव के लिए गतिशील मानचित्र लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला है स्टील के कचरे से बनी स्टील स्लैग सड़क भारत के किस शहर में बनाई गई है? तो सूरत है जो कि गुजरात में स्थित है, वहां स्टील के कचरे से बनी स्टील स्लैग, जो स्टील का प्लांट का जो कचरा निकलता है उसको हम लोग स्टील स्लैग कहते हैं, जो कचरा निकलता है, तो इस जो कचरा निकला है उससे सड़क बनाया गया है, तो वह सूरत शहर में इस सड़क को बनाया गया है। अगला, कृषि निर्यात नीति बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो महाराष्ट्र जो राज्य है वह कृषि निर्यात नीति बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला है दृष्टिहीन लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल कहाँ लॉन्च किया गया? तो नागपुर जो है, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, वहां दृष्टिहीन लोगों के लिए पहला रेडियो चैनल लॉन्च किया गया है। अगला है प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही को ट्रैक करने के लिए माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप को विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो जो महाराष्ट्र सरकार है वह प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही को ट्रैक करने के लिए उन्होंने क्या माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित किया है, जो कि महाराष्ट्र सरकार के द्वारा किया गया है। अगला है आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना के तहत 100 प्रतिशत घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा बन गया है? तो यह सांबा जिला है जो कि जम्मू कश्मीर में है। वह आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना के तहत 100 प्रतिशत घरों को कवर किया है। भारत का पहला स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर कहाँ लॉन्च किया है? तो भुवनेश्वर जो कि उड़ीसा में स्थित है, वहाँ भारत का पहला skill India international centre launch किया गया है। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र कहाँ कहाँ स्थापित किया गया है? तो यह क्या गांधीनगर गुजरात में इसे स्थापित किया गया है। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र। अगला, भारत का पहला पूरी तरह हाइड्रो पावर और सौर ऊर्जा से चलने वाला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि दिल्ली में स्थित है, यह क्या अब हाइड्रो पावर और सौर ऊर्जा से चलने वाला यह पहला हवाई अड्डा है। अगला, भारतीय रेलवे ने भारत में पहला स्वदेशी रूप से निर्मित हाइपर पुल हाइपर लूप यह क्या मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ये भी है प्रणाली विकसित करने के लिए किसके साथ सहयोग किया है? तो भारतीय रेलवे जो है वह आईआईटी मद्रास के साथ जो है सहयोग किया है कि पहली स्वदेशी रूप से निर्मित जो है हाइपर लूप का प्रणाली का इस्तेमाल किया जा सके और इसे विकसित किया जा सके। अगला है दुनिया के पहले नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो गुजरात है उस राज्य, वहां दुनिया के पहले क्या नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। देश का सबसे ऊंचा मेडिकल टावर कहां बनाया जा रहा है? तो जयपुर में है, जो कि राजस्थान में है, वहां देश का सबसे ऊंचा मेडिकल टावर को बनाया जा रहा है। और जयपुर को हम लोग कहते हैं क्या? गुलाबी शहर। गुलाबी शहर भी हम लोग कहते हैं जयपुर को। अगला है जो उत्तर भारत का पहला औद्योगिक बायोटेक पार्क का निर्माण कहाँ किया गया है? तो कठुआ जो है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है, वहां उत्तर भारत का पहला औद्योगिक बायोटेक पार्क का निर्माण किया गया है। अगला जो है, भारतीय वायुसेना के लिए देश का पहला हेरिटेज सेंटर कहाँ बनाया जाएगा? तो देश का जो पहला हेरिटेज सेंटर वायुसेना के लिए चंडीगढ़ में इसे बनाया जाएगा। ड्रोन नीति 2022 को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश जो है वह ड्रोन नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला है, भारतीय रेलवे द्वारा भारत गौरव योजना के तहत पहली निजी ट्रेन किसके बीच चलाई गई है? तो कोयम्बटूर से लेकर शिरडी के बीच जो है वह भारत गौरव योजना के तहत पहली निजी ट्रेन को चलाया गया है, जो कि भारतीय रेलवे के द्वारा चलाया गया है। अगला 45 नंबर क्वेश्चन, बालिका पंचायत को शुरू करने वाला या भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो गुजरात जो सरकार है वहां क्या बालिका पंचायत को शुरू किया गया है। और इसका जो बालिका पंचायत शुरू करने का जो मुख्य उद्देश्य है वह जो महिलाएं हैं उनको ज्यादा से ज्यादा मोटिवेट करना है कि वो राजनीति में आए और अपने महत्व को समझे। इसके लिए बालिका पंचायत को का शुरुआत किया गया है गुजरात राज्य में। अगला है भारत का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक किस संस्थान द्वारा लॉन्च किया गया है? तो क्या है, भारतीय प्रबंधन संस्थान अहमदाबाद के द्वारा जो है भारत का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक जो है वह लागू लॉन्च किया गया है। अगला है हाइब्रिड बिजली परियोजना करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है जो कि मुंबई में स्थित है। यह हाइब्रिड बिजली परियोजना करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है। अगला है 48 नंबर क्वेश्चन, भारत की पहली महिला लड़ाकू हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? तो भारत की जो पहली महिला लड़ाकू हेलीकॉप्टर पायलट जो बनी है वह कैप्टन अभिलाषा पाठक जो है वह भारत की पहली महिला लड़ाकू हेलीकॉप्टर पायलट बनी है। अगला है स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम जो गगन है, भारत का जो गगन है स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम जो है इसका उपयोग करने वाला एशिया की पहली एयरलाइंस कौन बनी है? तो इंडिगो जो एयरलाइंस है अब स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम का उपयोग करेगा। अभी जो वर्तमान में जो नेविगेशन सिस्टम जो उपयोग होता है भारत में वह है जीपीएस। जीपीएस जो है या क्या यूएसए का यह नेविगेशन सिस्टम है जो कि भारत यूज कर रहा था और अभी भी यूज हो रहा है। लेकिन अभी जो भारत जो है अपना स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम क्या गगन जो कि एशिया की पहली एयरलाइंस बन गई है जो कि स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन को यूज कर रहा है। अगला है हिमालयन बर्ड काउंट में किस राज्य में पक्षियों की प्रजातियां की संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई है? तो उत्तराखंड जो है वह हिमालयन बर्ड काउंट में जो है पक्षियों की प्रजातियों की संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई है उत्तराखंड में। अगला हम लोग देख लेते हैं कुछ जो अंतर्राष्ट्रीय जो खबरें हैं वन लाइनर जो कि जनवरी 2022 से लेकर जुलाई 2022 तक का है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय लेखिका कौन है? तो उनका नाम है गीतांजलि श्री। गीतांजलि श्री है जो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय लेखिका है। अगला है किस बाल्टिक देश में भारत जो है पहली बार दूतावास खोल रहा है? तो जो लिथुआनिया जो है वह एक बाल्टिक कंट्री है जो कि जहां जो है भारत जो है पहली बार दूतावास को खोल रहा है। अगला है कोविड नाइन्टीन टीका क्रम टीकाकरण कार्यक्रम को स्थगित करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो डेनमार्क जो है वह पहला देश बना है जो कि कोविड 19 टीकाकरण कार्यक्रम को स्थगित कर दिया है। अगला, बर्ड फ्लू का नया स्ट्रेन H3N8 का पहला मानव संरक्षण किस देश में दर्ज किया गया? तो चीन है वहां क्या बर्ड फ्लू का नया स्ट्रेन भी दर्ज किया गया है। और 55 नंबर क्वेश्चन है, मालदीव ने किस देश के साथ संयुक्त रूप से पहली बार नेविगेशन चार्ट का अनावरण किया है? तो मालदीव जो है वह भारत के साथ संयुक्त रूप से पहली बार नेविगेशन चार्ट का अनावरण किया है। अगला, विश्व का पहला क्रिप्टो समर्थित भुगतान जो कार्ड जो है किस कंपनी ने जारी किया है? तो नेक्सो एक कंपनी है जो कि भारत का पहला क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड को यह जारी किया है। अगला जो है, जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला विश्व का प्रथम देश कौन बना है? तो इक्वाडोर जो है वह अफ्रीकी जो इक्वाडोर है या क्या साउथ अमेरिकन दक्षिण, दक्षिण अमेरिका कंटिनेंट में है इक्वाडोर, और इसका जो राजधानी है वह है क्वीटो। यह जो है जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला विश्व का प्रथम देश बन गया है। अगला जो है अंठावन नंबर, एशिया के सबसे बड़े बौद्ध थीम पार्क बुद्धावनम का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया है किया गया है? तो तेलंगाना जो राज्य है वह एशिया का सबसे बड़ा बौद्ध, बौद्ध थीम पार्क को का उद्घाटन किया गया है। अगला जो है किस देश में विश्व का सबसे बड़ा सस्पेंशन पुल पर्यटकों के लिए खोला गया है? तो चेक गणराज्य जो है वह वहां विश्व का सबसे लंबा सस्पेंशन पुल पर्यटकों के लिए खोला गया है। अगला जो है विश्व का सबसे लंबा कांच वाला ब्रिज यानी ग्लास बॉटम ब्रिज जो है किस देश में आम लोगों के लिए खोला गया है? तो वियतनाम जो है वहां विश्व का सबसे लंबा कांच वाला ब्रिज जो है वह आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। अगला है विश्व की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की जा रही है? तो तेलंगाना जो राज्य है वहां विश्व की सबसे बड़ी थ्री व्हीलर फैक्ट्री जो है स्थापित की जा रही है। अगला है जो विश्व के सबसे ऊंची सुरंग बनाने की घोषणा जो है बीआरओ जो की है वह किस दर्रे पर की गई है? तो वह दर्रा है सिनकुनला। सिनकुनला जो दर्रा है उसके पास उस दर्रे पर क्या विश्व की सबसे ऊंची सुरंग बनाने की घोषणा जो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है वह की है। अगला जो है किस, किसने दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम अनुसंधान केंद्र बनाने की घोषणा की है? तो कुवैत जो है वह दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम अनुसंधान बनाने की घोषणा की है। अगला जो है बिटकॉइन को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में मान्यता देने वाला दूसरा देश कौन बन गया है? तो दूसरा देश है मध्य अफ्रीकी गणराज्य। और पहला देश जो था वह जिसने बिटकॉइन को आधिकारिक मुद्रा के रूप में मान्यता दिया था वह था अल सल्वाडोर। अगला जो है नाटो साइबर रक्षा इकाई में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो दक्षिण कोरिया जो है वह नाटो साइबर रक्षा इकाई में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश बना है। अगला जो है अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय में सेवा देने वाली अमेरिकी इतिहास की पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो न्यायाधीश केतनजी ब्राउन जैक्सन जो है वह अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय में सेवा देने वाली पहली अश्वेत महिला बनी है। अगला जो है मंकी पॉक्स वायरस से ग्रसित मरीजों के लिए 21 दिन का क्वारंटीन करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो बेल्जियम जो है वह मंकी पॉक्स वायरस से ग्रसित मरीजों के लिए 21 दिन का क्वारंटीन करने वाला विश्व का पहला देश बना है। अगला जो है विश्व का पहला टैक्सी फ्लाइंग एयरपोर्ट कहाँ खोला गया? तो इंग्लैंड में यह खोला गया है विश्व का पहला टैक्सी फ्लाइंग एयरपोर्ट को। अगला है दुनिया का सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषक शहर किसे घोषित किया है? तो ढाका जो शहर है उसको, जो कि बांग्लादेश की राजधानी है, उसको दुनिया का सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषक शहर घोषित किया गया है। अगला जो है किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने विश्व में पहली बार चंद्रमा से लाए मिट्टी के में बीज अंकुरित करने की उपलब्धि हासिल की है? तो फ्लोरिडा, फ्लोरिडा विश्वविद्यालय जो अमेरिका में स्थित है, वहां की जो वैज्ञानिक हैं वह चंद्रमा से लाए गए मिट्टी में बीज अंकुरित करने की उपलब्धि हासिल की है। अगला हम लोग देख लेते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी से जो रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर न्यूज है उसके बारे में। तो किस देश के शोधकर्ताओं द्वारा मानव रक्त में माइक्रोप्लास्टिक पाए जाने की पुष्टि की है? तो नीदरलैंड जो है देश के शोधकर्ताओं जो है वह मानव रक्त में माइक्रोप्लास्टिक पाए जाने की पुष्टि की है। इसरो ने किस वर्ष तक शुक्र के लिए एक मिशन की घोषणा की है? तो वह क्या दिसंबर 2024 तक यह घोषणा की है इसरो, तो वह शुक्र के लिए एक मिशन लॉन्च करेगा। यूरोपीय खगोलविदों द्वारा अब तक ज्ञात सबसे बड़ी रेडियो आकाशगंगा का पता लगाया गया है, जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम है एल्सियोनस। एल्सियोनस जो है वह सबसे बड़ा रेडियो आकाशगंगा है जिसे यूरोपीय खगोलविदों ने पता लगाया है। अगला जो है नासा ने किस वर्ष तक अपने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को प्रशांत महासागर में गिराने की योजना बनाई है? तो जनवरी 2031 तक जो है नासा जो है वह अपने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को प्रशांत महासागर में गिराने की योजना बनाई है। अगला जो है विश्व की पहली ऊर्जा आधारित हथियार प्रणाली आयरन बीम जो है उस नामक अपनी तरह की पहली लेजर मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण जो है किस देश ने किया? तो इजराइल जो है वह विश्व की पहली ऊर्जा आधारित हथियार प्रणाली जो है आयरन बीम, जो कि क्या मिसाइल को उसको डीएक्टिवेट कर देता है। इसका जो परीक्षण जो है इजराइल द्वारा किया गया है। अगला जो है विश्व का पहला पौधा आधारित कोविड 19 वैक्सीन कोविफेंज के उपयोग को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन बना है? तो कनाडा जो देश है वह क्या पौधा आधारित जो कोविड 19 कोविड 19 वैक्सीन है कोविफेंज, इसके उपयोग को मंजूरी देने वाला पहला राज्य, पहला देश बन गया है। अगला जो है इंटरनेट एक्सेस प्रदान करने के लिए एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो राजस्थान राज्य है वह इंटरनेट एक्सेस प्रदान करने के लिए एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला पहला राज्य बन गया है। अगला भारत का पहला पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटना कहाँ लॉन्च किया गया? यह आईआईटी मद्रास में लॉन्च किया भारत का पहला पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटना। अगला जो सेमीकंडक्टर के उत्पादन को बढ़ाने के लिए भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो हैदराबाद है, वहाँ सेमीकंडक्टर के उत्पादन के लिए भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट की स्थापना जो है हैदराबाद में की जा रही है। अगला है एशिया का सबसे बड़ा और भारत का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया? तो यह जो नैनीताल में स्थापित किया गया उत्तराखंड में, एशिया का सबसे बड़ा है और भारत का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है। अगला जो है हम लोग देख लेते हैं खेलकूद से जो रिलेटेड न्यूज है इसके बारे में। तो भारत ने किस देश को हराकर इतिहास में पहली बार थॉमस कप जीता है? तो भारत जो है वह इंडोनेशिया को हराकर पहली बार थॉमस कप जीता है। अगला जो है जूनियर विश्व भारोत्तोलन पर चैंपियनशिप जो है 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो जो पहली भारतीय बनी है उनका नाम है हर्षदा शरद गरुड़, जो है जूनियर विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी है। अगला जो है लगातार पिछले तीनों एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020, 2021, 2022 में लगातार तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन बने हैं? तो रवि दहिया जो है वह लगातार तीनों एशियाई जो कुश्ती चैंपियनशिप जो हुआ 2020, 2021 और 2022 में तीनों में वह स्वर्ण पदक जीते हैं। अगला जो है 2022 में किस टीम ने अपनी पहली इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी जीती है? तो हैदराबाद एफसी है वह 2022 में पहली सुपर लीग ट्रॉफी जीती है, पहली Indian super league trophy football की। अगला है 2022 में किस टीम ने अपनी पहली आईपीएल ट्रॉफी जीती है? तो गुजरात टाइटंस जो है पहली बार यह भाग भी ली थी आईपीएल में, नया टीम जो कि राजस्थान रॉयल्स को हराकर पहली आईपीएल ट्रॉफी जीती है। अगला भारत की पहली राष्ट्रीय वायु खेल नीति की घोषणा किस मंत्रालय ने की है? तो केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय जो है वह भारत की पहली राष्ट्रीय वायु खेल नीति की घोषणा जो है वह केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा की गई है। अगला जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पर 200 मिलियन फॉलोअर्स तक पहुँचने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो उनका नाम है विराट कोहली जो है उनका जो इंस्टाग्राम का जो फॉलोअर है हो गया वह 200 मिलियन से अधिक हो गया है। अगला जो है फिनलैंड में आयोजित खेलों में जो है नीरज चोपड़ा जो है कितने मीटर दूर भाला फेंककर अपना सबसे लंबी दूरी का रिकॉर्ड बनाया है? तो वह 89.30 मीटर दूर भाला फेंककर अपना जो पर्सनल जो बेस्ट है वह रिकॉर्ड अपना बनाया है। अगला महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पांचवी भारतीय कौन बनी है? तो निकहत जरीन जो है वह भारतीय महिला बनी है जो कि विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीती है। अगला जो है बधिर खिलाड़ियों के लिए 24वें ग्रीष्मकालीन डेफ ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह क्या ब्राजील में आयोजित किया गया है, डेफ ओलंपिक का आयोजन किया गया था और भारत जो था इसमें नौवां स्थान प्राप्त किया था। अगला हम लोग देख लेते हैं जो पर्यावरण से रिलेटेड जो वन लाइनर करंट अफेयर्स न्यूज़ है इसके बारे में। तो पीपुल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर को तैयार करने वाला भारत का पहला महानगर कौन बना है? तो कोलकाता महानगर है वह पीपुल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर को तैयार करने वाला भारत का पहला महानगर बन गया है। अगला जो है गधों के लिए भारत का पहला संरक्षण पार्क किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? तो लेह जो शहर है वहाँ गधों के लिए भारत का पहला संरक्षण पार्क स्थापित किया जा रहा है। अगला जो है भारत में रफ टू डॉल्फिन पहली बार कहाँ देखी गई? तो लक्षद्वीप जो है केंद्र शासित प्रदेश जो है वहां भारत में रफ टू डॉल्फिन को पहली बार देखी गई है। अगला जो है नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी जो है किस पर्वत चोटी पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? तो यह जो नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी है वह माउंट एवरेस्ट पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है। अगला जो है बायोगैस खाद्य अपशिष्ट से संचालित भारत का पहला ईवी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन की शुरुआत कहाँ की गई है? तो यह मुंबई में की गई है। बायोगैस अपशिष्ट से संचालित भारत का पहला ईवी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन। अगला जो है भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड प्लांट कहाँ शुरू किया गया है? तो जैसलमेर जो है राजस्थान में भारत का पहला पवन और सौर हाइब्रिड प्लांट शुरू किया गया है। अगला जो है जल संरक्षण और जल निकाय के पुनरुद्धार के लिए भारत का पहला अमृत सरोवर कहाँ बनकर तैयार हो गया है? तो यह जो अमृत सरोवर का जो मुख्य उद्देश्य है वह जो बारिश का जो पानी है उसको संरक्षण के लिए यह किया जा रहा है हर देश के हर राज्य में। तो यह जो भारत का जो पहला राज्य बना है जहां अमृत सरोवर बनकर तैयार हो गया हुआ रामपुर में हुआ है, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला जो है 10 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता को पार करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो राजस्थान जो राज्य है वह 10 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता को पार करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला जो है भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ बनाया जाएगा? तो चांगथांग वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि लद्दाख में स्थित है, वहां भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बनाया जाएगा। अगला जो है उत्तर भारत का पहला बैम्बू विलेज का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? तो उत्तर भारत का पहला जो बैम्बू विलेज है वह बैम्बू मतलब बांस का जो विलेज है, बांस का घर का निर्माण वह हिमाचल प्रदेश में किया जाएगा। तो ये जो है टॉप 100 जो है वन लाइनर करंट अफेयर्स है, जो कि हर एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, जो कि जनवरी 2021 से लेकर जुलाई 2022 तक का यह वन लाइनर करंट अफेयर्स है, जो कि जितने भी एग्जाम है सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। सो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।